और National Behavior Part 54 में आज आज बोग समझेंगे ग्रैवियर सेंडिंग बिबारे में देखें ग्रैवियर सेंडिंग के लिए इसमें लिखा हुआ है कि जो भी आपकी शिकायते हैं उसको सॉल्व कैसे दिया गया इससे रिलेटेड है इसको कैसे सॉल्व करना है यह इसमें लिखा है आज को क्या करना पड़ेगा विद वर्कर डेसे जो वर्कर से रिलेटेड डिस्टिस्फेक्शन है मतलब कि वर्कर से रिलेटेड कोई भी प्रॉल्व है तो उसको सॉल्व करने के लिए जो भी चीज़े आप अपनाएगे तो वह ग्रेवियंस हैं अब ग्रेवियंस हैं के लिए कुछ एक प्रोसीजर दिया गया है इसके यह शेस्टिप दिये हुए है यह क्या है सबसे पहला इडेंटिफाइड रिवियंस कहीं पर कोई शिकायत परिवेद ना है तो उसको समझिए फिर डिफाइन करेक्टी में प्रॉल्म कि इस वज़े से इसको देखिए फिर उससे डेलेटेड डेटा कलेट करिए किसी एक पर तीक की है कि कहीं होगी है फिर पर इसके वारे में शीज़े आनी चाहिए नए तो कंफूजन बना रखता है फिर उसके बाद उसको लागों होना ज़रूरी है यह नहीं कि आपने सो समाल यह अपका लागों होने बड़ी देर हो रही है तो यह प्रोसीजर है जिससे कि आप आपको ग्रेज्टीम को आप करेंगी जब आपनी टेंशन टीस्टेंशन खतम हो जाएगा तो प्रोड़क्टिविटी बढ़ने के बाद लेवर टन ओवर और अच्छेंटी जो है वह कम हो जाएंगे नियुक्ट अभी इदा मालिजें फर इग्रम्पल आप कहां से जल्दी छोड़ चाड़ के जाएंगे डिस एडवांटेज क्या है जिसमें टाइंग काफी लगता है दूसरी चीज औरनाजिशन टू यह वैली करेगी और कुछ-कुछ प्रॉब्लम्स में यह इसका सलूशन इस तरीके से नहीं नितल पाता है ठीक है तो यह सब कुछ प्रॉब्लम्स है जिसके थूरू मतलब डिस एडवांटेज में हमने पता दिये हैं ठीक है ओके थैंक यू